trent Boult, ये वो नाम है जो कभी मुंबई इंडियंस के लिए विकेट लिया करता था, लेकिन कल रात जो मुकाबला खेला गया राजस्थान वर्सेस मुंबई, उसमें trent Boult काल बन करके उतरे और शुरुआती तीन बल्लेबाजों को तो खाता भी खोलने का मौका नहीं दिया। और मैच का अगर रिजल्ट की बात करें तो मुंबई इंडियंस की करारी हार हुई है। आ, राजस्थान रॉयल्स ने मुंबई इंडियंस को आ, चार छः विकेट से हरा दिया और इस जीत के साथ पॉइंट्स टेबल में राजस्थान टॉप पर पहुंची है और इस हार के साथ मुंबई इंडियंस, हार्दिक पांड्या वाली मुंबई इंडियंस बॉटम पर जाकर के पहुंची है। मुंबई ने पहले बैटिंग करते हुए सिर्फ 125 रन बनाए नौ विकेट के नुकसान पर, जिसमें ईशान किशन 16 रन, rohit जीरो रहे, नमन धीर जीरो रहे और डीवाल्ड ब्रेविस भी जीरो रहे। बत्तीस रनों की पारी खेली Tilak Verma आखिर तक लड़ते रहे और चौंतीस रनों की एक अच्छी पारी हार्दिक पांड्या के बल्ले से आखिरकार निकली और चावला ने तीन सत्रह बनाए टिम डेविड और बाकी का आलम ये रहा कि पूरी टीम 125 रनों पर सीमित हो गई बीस ओवर में। और अगर बात करें राजस्थान रॉयल्स के लिए तो उसकी भी शुरुआत थोड़ा सा ख़राब रही। मुंबई के गेंदबाजों ने एक अच्छी गेंदबाजी जरूर उसकी, यशस्वी जायसवाल दस रन तेरह बनाए, जॉस बटलर बारह, संजू सैमसन, लेकिन फिर यहाँ पर रियान पराग का बल्ला उनतालीस गेंदों पर चौवन रन, पाँच चौके तीन छक्के, अश्विन सोलह गेंदों पर सोलह और आठ not out, Shubham Dubey. इस तरीके से अगर मुंबई इंडियंस की एक लगातार तीसरी हार है। बहरहाल इससे अगर बात करें तो क्राउड को तो कंट्रोल कर लिया हार्दिक पांड्या ने, लेकिन अपनी जो मुंबई की लगातार हार चल रही है उसको कैसे कंट्रोल करेंगे और पॉइंट्स टेबल में जाकर के ये टीम सबसे बॉटम पर जा बैठी है। खतरे की घंटी मुंबई के लिए शुरू हो गई है, आ, क्योंकि ये टीम वैसे भी बिखरी हुई नज़र आ रही है। भले ग्राउंड्स पर आ, आज मुंबई में जो मुकाबला खेला गया देखने को मिला, लेकिन हालत बहुत ही ख़राब चल रही है। हार्दिक पांड्या गेंद से पूरी तरीके से दोस्तों विफल रहे और यहाँ तक कि दोस्तों गेंदबाजी भी हार्दिक पांड्या ने नहीं की है। तो सवाल अब उठना शुरू जरूर होगा, क्या हार्दिक पांड्या पूरी तरह से फिट नहीं है? लेकिन मुंबई लगातार तीन हार के बाद संकट में फंसती हुई नजर आ रही है। देखते रहते।